दिवंगत गायत मुहम्मद रफी साहब के मुवी अमृत्सर के राजेश भगत की रफी साहब जैसी आवाज जो लोगों को अपनी ओर खीचती हैं लोग उनकी आवाज के दिवाने हैं दोस्तों आपको बता दे कि मुहम्मद रफी साहब का जन्द गुरू की नगली अमृत्सर के मजीथा के पोटला सुल्टान गाउं मुवाथा और हमारे राजेश भगत में इस पवित्र गुरू की नगली अमृत्सर के निवासी हैं और और इंडिया रेडियो दूरदर्शन क से घीथ को सुनाने की फर्माईश की उन्हों ने कहा कि जब पूरे देश में करोना महामारी के कारण लोगडाउन लगा हुआ था और कोरोना महामारी के कारण पंजाब में पूर रूट से कर्फू लगा हुआ था उस समय लोगों के मन में करोना महामारी के कारण भई का माह और लोगों का ध्यान आकर शिप करने के लिए, मैंने फेस्बुक पर लाइव गाना शुड़ू कर दिया, अब देश विदेश की लोग फेस्बुक पर मुझ से जुल गए हैं, उन्हों ने मेरे द्वारा गाए गए गीतों की प्रशनसा की है, उन्हों ने कहा कि कोरोना महामा महारी में सफाय करनी, मीडिया करनी, कुलिस करनी दा, अभिनेता उन्हों ने भी बहुत लोगदान दिया है, यहीं से करुणा महामारी में लोगों की सेवा करने का वचार मेरे मन में आया, पांच शुलाई से सौ दिन हो गए हैं, क्योंकि सोशल मीडिया सभी के लिए अपन कुझ सजी घुखते सबह नो तों कुझ सजी दिल भिच की एंगल हो गपाा ससी जुप दे सब अपनों तूं कोल कुझ ससी यार यार आनाल जुप नावटां दे यार यार आनाल जुप नावटां दे नी तेरी के में आख लग गई लगी वाले देकते लयों साँदे जुझे आख लग गई जुले में दो नाजुक बोटों खुझे और नहीं है जाम है ये छूलेने दो नाजुखे होटों कुछे और नहीं है जाम है ये खुदरत ने जो हमको बक्षा है वो सबसे हसी की नाम है ये छूलेने दो नाजुखे होटों को शरमा के नаю ही खोते ना रंगीन जवानी की खड़िया शरमा के नаю ही खोते ना रंगीन जवानी की खड़िया बेताब धड़कते सीनों का हर्मान भरा पैगाम है ये छूले ने दो नाजब हो तूप कुछ और नहीं है जाम है ये छूले ने दो नाजब हो तूप मैं इक राजा हूँ तू इक रानी है मैं इक राजा हूँ तू इक रानी है प्रेम नगर की ये एक सुंदर प्रेम कहानी है मैं इक राजा हूँ तूप मेरा नरजीश पकतेजी अर ने रेड़ी ते विच मैं असेशन एंजिनियर रहा हूँ तूप मैं इक सेवा समझ के शुरू किता सी क्योंके मैं बच्पन तूँ बहुत देवत तो मैं गार्याम है और पहलों ता सदे रोडीन दे शोज वगरा चल देशी कोई टीवी दिया रिकोर्डिंगा में लेकर लोगड़ों देंदरान में नो यह लगा कि उन जस तरह पबलीक वी सारी कर्च बैठी है और असी भी कर्च बैठी है कुशनों कुश आप लेवलों इस तरह दा कुश करना चाहिए शोशिल कम करना चाहिए सेवा करनी जाए दिये जिदे नाल के लोगी कराच बैठे मेंटल डिप्रेस्ट है गिने और टेंचन है गिये मन्च खौफ है करोना दा वह मारी दा ते उना नो कुश साड़े गान दे ने डॉक्टर ने और मैं कला का रहां सी कला कर लोग भी आपने लोगों को श्योग दन पाई है और फिर मैं अठाई मार्च तो मैं फेस्बुक ते लाइब डेली पाई तो साथ गाने शुरू की दे गाने बिना ब्रेक दे फिर मैं पांच जो रही तक मैं सो दिन मैंनू यह हुई सोच के आया कि रूटीन ची थी असी सारे कम कर दे सी ते साथे को कदी टाइम एना होना नी सी कदी फेस्बुक ते कदी एक गणा रेकॉर्ड कीता दे पा देता लेकर ने कदी सोच जा नी सी मैं फिर देखिया कि कोछ शोचल वीडिया थी काफी लोग मेरा टाइम भी बदिया पास है और कोछ शोचल मैसेज पर पर रिकरूँ जाए जी तेना लग और रस्फोंस बड़ अच्छा है लोग इंडिया भी फारण दूसरे देशन देशन देवेच भी जुड़े ने हैं बहुत अच्छा प्यार कर दें बहुत अच्छा लगार कर गान दा बच्पन तो ही सार मेनों शौक सी मेरे कार देवेचे महाल सी फादर मेरे जड़ेने ओ शौक सी होना नो कि संगीता रफी सानु पसंद कर दे सी कांदे में सी तोड़ा पहता है शौकिया और कुछ मैं फिर रेडियो सुन दा सी प्रवार साधा रेडियो सुन दा सी प्रवारवलों किसा स्पोर्ट प्रवारवलों बहुत अची स्पोर्ट मेरी बाइफ बहुत मेरे स्पोर्ट कर दी है गलती हैं जिदियें धर स्बस्ते नारा पर जान देने और हमेशा निकर्ज करते हैं प्रोग्राम थो पहलें वह लाइब होना अधे बहुत परदे से बहुत स्पोर्ट हों थी है मैं जो ऑफिस तो मेरे आं तो पूरी मेरी तियारी कीती हो ना कपड़े बगारा सांग सेलेक में मेसेज जना चुम्दा के देखो जी करोना देवेच जिस तरह सी का राच मेठे हैं असी कोशिश ये करिए कि आसी बोर्यत मसूच ना करिए और इस बुमारीद उडरी है ना वो दिवासे सानु करना कि एक बचावास ते आसी कटो का डबार जाए जिनने के सानु जरूरत ह सोचल डिस्टन्स रखिए सेनिटाजर यूज करिए मास्क यूज करिए और जो सड़ियां सरकारां जड़ियां उसानु हदायत हैं दे रहे हुंदा पालन करिए और कारच रहा कि अपने प्रवार देनार सी प्यार नार सम्मा बताईए जो के बहुत सालना तो असानु आद अट वजे तो मैं लाई होना जी अट तो अट चाड़ी तक मैं लाई डेली होना मैं मेरी मेरी कोशिश ही हुँ दिये के मैं पाई तो साथ गड़े लामा कई वारी ज्यादा फर मैशा जान दी डिमार ना दी ये ते फिर मैं बदा अभी देना में लिए तो